स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं अपने अध्याय नंबर छः का अगला टॉपिक, जिसका नाम है पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला की संरचना। तो पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि जो डीएनए और आरएनए होते हैं वो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला से बने होते हैं। आरएनए में एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती है, डीएनए में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती है जो हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़ी रहती है। तो हम ये देखेंगे कि ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोटाइड श्रृंखला है उसकी संरचना कैसी होती है, वो कौन-कौन से यौगिकों से मिलकर बनी होती है। तो देखिए, पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला चाहे डीएनए हो चाहे आरएनए हो, कई इकाइयों या एकलकों द्वारा बनी होती है जिन्हें न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। देखिए, पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती है उसकी सबसे छोटी जो इकाई या अपन संरचनात्मक इकाई माने तो वो है न्यूक्लियोटाइड। तो न्यूक्लियोटाइड, एक न्यूक्लियोटाइड फिर दूसरा न्यूक्लियोटाइड फिर तीसरा न्यूक्लियोटाइड, इस तरह से सैकड़ों हजारों लाखों की संख्या में न्यूक्लियोटाइड जब मिल जाते हैं तो एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनती है। तो कहने का मतलब है एक न्यूक्लियोटाइड उसके संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई है, और इस तरह के बहुत सारे जब न्यूक्लियोटाइड जुड़ जाते हैं आपस में तो एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का निर्माण होता है। तो न्यूक्लियोटाइड, अब अपन पढ़ेंगे कि एक न्यूक्लियोटाइड किस तरह से बनता है। तो प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में तीन घटक या यौगिक होते हैं। अब अपन पढ़ लेते हैं, क्योंकि अपन जान रहे हैं कि न्यूक्लियोटाइड को जोड़ना है। अब न्यूक्लियोटाइड की संरचना कैसी होती है, तो प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में तीन घटक या तीन यौगिक होते हैं। वो कौन-कौन से होते हैं, देखिए, एक तो होता है पेन्टोज शर्करा। देखिए, ये पांच कार्बन की एक शर्करा होगी जिसको हम पेन्टोज शर्करा कहेंगे। इसके अलावा इसमें दूसरा यौगिक होगा नाइट्रोजनिक क्षारक, nitrogenous bases, जिसके अंदर नाइट्रोजन उपस्थित होगी। और तीसरा होगा फास्फेट समूह है जो कि फॉस्फोरिक अम्ल के रूप में होगा। ये किसके रूप में मौजूद होगा? फॉस्फोरिक अम्ल के रूप में। और इसी कारण से न्यूक्लियोटाइड की प्रवृत्ति वो अम्लीय होती है न्यूक्लिक अम्ल की, और इसको हम न्यूक्लिक अम्ल कह रहे हैं। तो प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में तीन यौगिक हो गए, पेन्टोज शर्करा पांच कार्बन वाली, फिर नाइट्रोजनिक क्षारक, और तीसरा हो गया फास्फेट समूह है, ये जो कि किसके रूप में होता है, H three P O four, H three P O four, ये होता है फॉस्फोरिक अम्ल। तो इसके रूप में ये पाया जाएगा अपने पॉलीन्यूक्लियोटाइड के अंदर। तो अब देख लेते हैं अपने ये तीनों जो यौगिक है वो किस तरह से आपस में जुड़कर कौन-कौन से यौगिक का निर्माण करेंगे, और फिर लास्ट में किस तरह से एक न्यूक्लियोटाइड का निर्माण करेंगे, और फिर वैसे बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिलकर एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बना लेंगे। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि पेन्टोज शर्करा क्या होती है। देखिए, तो पेन्टोज शर्करा में देखिए ये पेन्टोज शर्करा होती है, ये पांच कार्बन युक्त शर्करा होती है।
अतः इसे पेंटोज शर्करा कहते हैं। देखिए नाम से स्पष्ट है, पेंटोज का मतलब पाँच, तो ये पाँच कार्बन वाली एक शर्करा है, एक शुगर है, इसलिए इसको पेंटोज शर्करा कह रहे हैं। अब ये जो पेंटोज शर्करा है ये दो तरह की होती है। एक तो होती है राइबोज शर्करा, देखिए ये इसका सूत्र होता है जो अणुसूत्र C five H ten O five. अब इसकी संरचना देखते हैं। देखिए इधर इस पेंटोज शर्करा राइबोज शर्करा होती है, इसमें एक बीच में ऑक्सीजन का परमाणु होता है, फिर इसके अंदर रिंग के अंदर जो वलय होती है उसमें चार कार्बन होते हैं और एक बाहर की तरफ कार्बन होता है। तो देखिए ये यहाँ पर पहला कार्बन है, इस कार्बन पर एक एच लगा हुआ है और एक साइड में ओ एच लगा हुआ है। ये दो नंबर का कार्बन है, इसके एक साइड में एच है और एक साइड में ओ एच है। ये तीन नंबर कार्बन है, यहाँ पर एच है और ओ एच है। और चार नंबर कार्बन जो ये है इस पर एक साइड में एच लगा हुआ है, दूसरी साइड के अंदर पांचों कार्बन है और पांचों कार्बन के साथ हाइड्रोजन और ओ एच समूह यानी हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ा हुआ है। तो ये तो इसकी संरचना हो गई राइबोज शर्करा की। तो इसमें देखिए H O H, H O H, H O H, H C S two H O, इस तरह से अपन इसको संरचना में लिख देते हैं और एक है बीचों बीच ऑक्सीजन का परमाणु। अब अगर अगर हम इसका अणु अणुसूत्र इसको मिलाकर लिखें तो इसका अणुसूत्र होता है C five H ten O five. ये तो इसकी संरचना हो गई, संरचना सूत्र हो गया, ये इसका अणुसूत्र हो गया। ऐसी शर्करा को अपन बोल रहे हैं राइबोज शर्करा। हालांकि पेंटोज शर्करा है, पेंटोज का शर्करा में भी कौन सी है, राइबोज शर्करा। ऐसी शर्करा पाई जाती है हमेशा आरएनए में, यह आरएनए के अंदर उपस्थित होती है। अब देखिए आरएनए के बाद में डीएनए में क्या फ़र्क आया, क्योंकि सबसे पहले यही शर्करा बनी थी आरएनए वाली, इसके बाद में क्योंकि ये चूँकि अस्थायी होती है, थोड़ी ज़्यादा क्रियाशील होती है, इसलिए क्या हुआ, सिर्फ जो दो नंबर कार्बन है यहाँ पर थोड़ा सा फ़र्क आने वाला है। तो यहाँ से जो ये एक ऑक्सीजन है ना, दो नंबर का जो हाइड्रोक्सिल समूह का एक ऑक्सीजन परमाणु ये यहाँ से हट जाएगा, तो यहाँ पर एक डी ऑक्सी हो जाएगा, तो ये शर्करा बन जाती है। देखिए दूसरी शर्करा डी ऑक्सी राइबोज शर्करा, देखिए ऊपर राइबोज शर्करा थी उसमें डीऑक्सी हो जाता है। डीऑक्सी का मतलब है इसके जो दो नंबर कार्बन था उस पे जो ओ एच समूह था उस ओ एच समूह से एक ऑक्सीजन का जो परमाणु है ये यहाँ से हट जाएगा। तो ऐसी शर्करा को अपन बोलेंगे डी ऑक्सी राइबोज शर्करा, और ये प्रेजेंट होती है डीएनए के अंदर। बस ये फ़र्क है। अब यहाँ से जो ये शर्करा कि जो दो नंबर कार्बन था उसमें ऑक्सीजन हट गई है, तो ये थोड़ा ज़्यादा स्टेबल या ज़्यादा स्थायी एक संरचना बन गई है, इसलिए डीएनए आरएनए से ज़्यादा स्थायी होता है, ये भी इसका कारण है। तो देखिए ये पेंटोज शर्करा बन गई है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा बन गई है। यहाँ पर बीचों बीच ऑक्सीजन है ही, फिर एच ओ एच, और यहाँ पर दो नंबर कार्बन जो है, ये दो नंबर कार्बन, ये एक नंबर, ये दो नंबर, ये तीन नंबर, ये चार नंबर और ये पांचवा नंबर। तो ये दो नंबर पर आप देख रहे हो यहाँ पर एच और एच ही है, यहाँ पर ओ नहीं है। तो ओ नहीं है इसका मतलब ओ ये हट गया, तो यहाँ पर हो गया डी ऑक्सी, ऑक्सी का मतलब ऑक्सीजन और डी का मतलब होता है हटना या रिमूव कर देना। तो यहाँ से हट गया ऑक्सीजन का परमाणु, इसलिए राइबोज शर्करा किसमें बदल गई, डी ऑक्सी राइबोज शर्करा में बदल गई। बस थोड़ा सा फर्क आया कि यहाँ पर इसका सूत्र था C five H ten O five और यहाँ पर इसका सूत्र बन जाता है C five H ten O four, एक ऑक्सीजन का परमाणु यहाँ पर कम हो जाता है। देखिए यहाँ पर हमने लिख रखा है कि राइबोज शर्करा के दूसरे कार्बन परमाणु से एक ऑक्सीजन परमाणु के हट जाने से डीऑक्सीराइबोज शर्करा का निर्माण होता है। तो इस तरह से राइबोज शर्करा जो थोड़ी कम स्थायी होती है उससे ज़्यादा स्थायी स्टेबल शर्करा डीऑक्सीराइबोज शर्करा का निर्माण हो चुका है और ये डीएनए को बनाने का काम करेगी। मतलब स्थिति यह आ गई कि ये जो शर्करा थी ये थी राइबोज शर्करा, इसके दो नंबर पर ये ओ एच समूह उपस्थित था और यहाँ पर एक ऑक्सीजन हट हट गया परमाणु, और स्थिति आ गई कि इसका जो दो नंबर था यहाँ से देखिए ये चेंज आ गया, यहाँ पर केवल एच ही बच गया। तो ये जो राइबोज शर्करा थी C five H ten O five वाली, ये C five H ten O four में बदल चुकी है, अर्थात डीऑक्सी राइबोज शर्करा में बदल गई है। तो यहाँ तो ये उपस्थित थी आरएनए में और ये अब उपस्थित होगी डीएनए में। तो कहने का मतलब है सबसे पहले आरएनए उपस्थित था प्रकृति में, उसके बाद में डीएनए बना है, और डीएनए कब बना, जब यहाँ से डीऑक्सीराइबोज शर्करा बनी है तब भी इसका निर्माण हुआ है। तो ये तो थी पेंटोज शर्करा जो कि दो तरह की होती है, राइबोज कौन कौन से पढ़ी हमने, राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज। तो इसी के आधार पर अपन आरएनए को कहते हैं राइबोन्यूक्लिक अम्ल और डीएनए को कहते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो ये तो थी पेंटोज शर्करा की बात। अब अगला देख लेते हैं अपन नाइट्रोजनिक क्षारक, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए नाइट्रोजनिक क्षारक, नाइट्रोजनिक क्षारक ये जिसको nitrogenous bases भी बोलते हैं या इसको न्यूक्लियोबेसेस भी बोलते हैं अपन, न्यूक्लियोबेसेस।
देखिए ये नाइट्रोजन युक्त होते हैं क्योंकि इसके अंदर नाइट्रोजन पाई जाती है और क्षारीय प्रकृति के यानी क्षारीय प्रकृति के यौगिक होते हैं, अतः इन्हें नाइट्रोजनी क्षारक कहते हैं। नाइट्रोजनी क्षारक क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन भी उपस्थित है और क्षारीय प्रकृति के यौगिक हैं, इसलिए नाइट्रोजनी क्षारक कहलाते हैं। और क्षारक क्या होता है, अगर किसी भी विलयन में वो मौजूद हों, इसे नाइट्रोजन क्षारकों को डाल दें अपन तो वो उसकी पीएच को बढ़ा देते हैं, मतलब सात से उसको पीएच को बढ़ा देंगे। और जिसकी पीएच सात से ज़्यादा होती है वो कैसा होता है, वो क्षारीय होता है। तो ये देखा गया है कि नाइट्रोजन क्षारक को किसी विलयन में डालें तो उसकी पीएच को वो बढ़ा देंगे, तो इसलिए ये क्षारीय प्रकृति के होते हैं और नाइट्रोजन क्षारक कहलाते हैं। देखिए नाइट्रोजन क्षारक होते हैं ये चक्रीय यौगिक होते हैं, साइक्लिक कंपाउंड होते हैं। चक्रीय यौगिक का मतलब है इनके अंदर किसी तरह की कोई चक्रीय एक साइकिल होगी अणुओं की, परमाणुओं की, तो साइकिल की तरह या चक्रीय रूप में से जुड़े हुए ये यौगिक होंगे। इंपॉर्टेंट बात देखिए, नाइट्रोजन क्षारक दो प्रकार के होते हैं। जिस तरह से पेंटोज शर्करा दो प्रकार की थी, उसी तरह से नाइट्रोजन क्षारक भी दो प्रकार के होते हैं। एक को हम कहते हैं प्यूरीन और एक को बोलते हैं पिरीमिडीन। प्यूरीन एंड पिरीमिडीन, ये आप नाम याद रखिएगा, प्यूरीन एंड पिरीमिडीन दो तरह के क्षारक हो गए। तो अब आप एक टेबल बना के आपको अच्छी तरह से इसमें समझा देते हैं। देखिए नाइट्रोजन क्षारक दो तरह के होते हैं, ये दो प्रकार के हैं। पहला है प्यूरीन। पहले प्यूरीन को अपन देख लेते हैं। देखिए प्यूरीन क्या होता है, इसमें दो वलय या रिंग होती है, एक तो पिरीमिडीन और दूसरी इमिडेजोल रिंग होती है। जैसे इस तरह के आपको अणुसूत्र संरचना सूत्र दिखेगा। अगर इस तरह का कोई संरचना सूत्र दिख रहा है जिसमें एक ये जैसे बेंजीन रिंग की तरह दिख रही है आपको, ये एक पिरीमिडीन वलय है और इसके साइड में जो रिंग लगी हुई है जिसमें दो नाइट्रोजन परमाणु उपस्थित है, ये इमिडेजोल रिंग है। तो ये इधर वाली पिरीमिडीन है, ये इमिडेजोल है। इस तरह के दोनों रिंग उपस्थित है तो इसका मतलब वो प्यूरीन क्षारक है, प्यूरीन नाइट्रोजन क्षारक है। और अगर अपन इधर देखें तो देखिए दूसरा होता है नाइट्रोजन क्षारक पिरीमिडीन, इसमें केवल एक वलय पाई जाती है और वो भी होती है पिरीमिडीन, केवल पिरीमिडीन, यानी ये सिर्फ छः, जैसे छः परमाणु वाली या बेंजीन की तरह केवल एक वलय होगी जिसको अपन पिरीमिडीन वलय बोलेंगे। तो इस तरह से एक ही वलय होगी तो वो तो होते हैं सारे के सारे पिरीमिडीन, और अगर दोनों वलय उपस्थित है तो वो प्यूरीन है। अब देखते हैं कि ये दोनों कितने कितने प्रकार के होते हैं। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण। प्यूरिन फिर आगे जाकर दो भागों में बट जाते हैं, एक तो होता है एडेनिन और एक होता है गुआनिन। देखिए एडेनिन को हम लिखते हैं ए से, ये याद रखिएगा, एडेनिन प्यूरिन क्षारक को लिखेंगे अपन ए से और गुआनिन क्षारक को लिखते हैं हम जी से। तो अंग्रेजी में इसको लिखते हैं अपन G U A N I A. तो कई बार इसको गवानिन या गुआनिन भी कई जगह लिखा होता है, तो वो हिंदी में लिख लिख लेते हैं उसको, लेकिन अंग्रेजी में अपन इसको लिख रहे हैं जैसे ग आधा व ग और वानिन, तो गवानिन इसको अपन लिखेंगे कैपिटल जी से। तो ये याद रखिएगा, एडेनिन प्यूरिन क्षारक को तो लिखेंगे एस से और गुआनिन को लिखेंगे जी से। तो कहने का मतलब है प्यूरिन दो तरह के क्षारक हो गए, एडेनिन और गुआनिन। जैसे इसको याद करने का तरीका आपको मैं बता देता हूँ। प्यूरिन, प्यूरिन को आप लिख लो प्योर, और फिर प्योर होते हैं ए जी, ए जी, या इसको आप शॉर्ट में कर लो इसको ए जी, प्योर ए जी। ए जी का मतलब चांदी, तो चांदी जैसे प्योर होती है यानी प्योर, तो चांदी जैसे अपन प्योर चाहते हैं कि चांदी अपन को प्योर मिल जाए, तो उसी तरह से अपन इसको याद कर सकते हैं कि प्यूरीन होती है ए और जी, यानी एडेनिन और गुआनिन, ये दोनों कैसे होते हैं, ये प्यूरीन होते हैं। अब देखिए एक इम्पोर्टेंट बात है, डीएनए हो या आरएनए, दोनों में एडेनिन यानी ए और गुआनिन यानी जी दोनों प्यूरीन पाए जाते हैं। चाहे डीएनए बनाए चाहे आरएनए बने, दोनों ये उपस्थित होंगे डीएनए और आरएनए में। किसी में एडेनिन होगा या कहीं पर गुआनिन होगा, दोनों में प्रेजेंट होंगे ये। इसकी एक विशेषता है कि प्यूरीन डीएनए और आरएनए दोनों में प्रेजेंट होता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा पिरिमिडीन को ध्यान से देख लेते हैं। देखिए पिरिमिडीन यहाँ पर क्या है कि तीन तरह का होता है। ये जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं उसमें तीन तरह के होते हैं। ये जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं अपने डीएनए आरएनए, उसमें तीन तरह के पिरिमिडीन्स पाए जाते हैं। पहला देखिए थाइमिन, इसको अपन लिखते हैं T H Y M I N A, thymine को लिखेंगे अपन टी से, कैपिटल टी से। एक होता है साइटोसिन, इसको लिखेंगे सी से, और एक होता है यूरेसिल, इसको लिखेंगे कैपिटल यू से। तो ये आपको याद करने का तरीका है। तीस जो तीन ये पिरिमिडिन हो गए, इसको आप इस तरह से याद करने का सी यू टी कट, इस शब्द से आप इसको याद कर लेना, सी यू टी कट कट यानी कट कौन हो गए? साइटोसिन, यूरेसिल और थाइमिन, ये तो पिरिमिडीन हो गए। और प्योर एजी मतलब ये एडेनिन और ग्वानिन, ये प्यूरिन हो गए। तो ये तीन तरह के हैं, यानी टोटल पांच तरह के नाइट्रोजन क्षारक अभी तक हम देख चुके हैं। तो ये थाइमिन है, ये साइटोसिन है, ये यूरेसिल है। साइटोसिन को सी से प्रेजेंट करेंगे, यूरेसिल को यू से करेंगे और थाइमिन को टी से करने वाले हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात यह है कि डीएनए में इन पिरिमिडीन में कौन-कौन से होते हैं। तो डीएनए में तो यहाँ पर होते हैं सी और टी सी टी, साइटोसिन और थाइमिन, जबकि आरएनए में जो होते हैं वो होते हैं एक तो साइटोसिन और यूरेसिल, मतलब आरएनए में कभी भी थाइमिन नहीं होगा। ये डीएनए और आरएनए में एक बड़ा अंतर है कि यहाँ पर प्यूरिन तो दोनों सेम है, दोनों पाए जाते हैं, लेकिन पिरिमिडीन में फ़र्क है यहाँ पर कि डीएनए में तो मिलेगा साइटोसिन और थाइमिन, यानी तीनों में से साइटोसिन और थाइमिन तो मिल जाएगा डीएनए में, और साइटोसिन और यूरेसिल मिल जाएगा आरएनए में। ये फ़र्क है। कहने का मतलब है आरएनए में थाइमिन की के स्थान पर यूरेसिल यानी टी की जगह यू पाया जाता है। ये एक इसके अंदर बहुत बड़ा फ़र्क है पिरिमिडीन क्षारकों के अंतर्गत। तो हम जब आरएनए बनाते हैं तो कहने का मतलब जब आरएनए बनाएंगे, जैसे मान लीजिए हमने कोई आरएनए बनाया, ये एक रज्जु के आरएनए होता है, तो इसमें हमने दिखा दिया, जैसे ए दिखा दिया, जी दिखा दिया, यहाँ पर सी दिखा दिया और यहाँ पर यू दिखाएंगे, और जैसे आगे जैसे हमने दिखा दिया ए दिखा दिया, फिर आगे हमने सी दिखा दिया। तो जहाँ यदि यू उपस्थित है तो हम ये कंफर्म मान लेंगे कि ये आरएनए का ही रज्जुक है। अगर उसमें यूरेसिल नहीं है तो हम उसको आरएनए का रज्जुक या आरएनए नहीं मानेंगे। देखिए तो ये यहाँ पर फ़र्क हो जाता है। अब बात आती है कि नाइट्रोजन क्षारक कैसे जुड़ते हैं और कहाँ पर जुड़ते हैं। तो नाइट्रोजनिक जो क्षारक होते हैं वो एक बंध बनाएंगे एन ग्लाइकोसिडिक बंध या एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड द्वारा पेंटोज शर्करा के पहले कार्बन पर, यानी फर्स्ट जो कार्बन होता है उससे जुड़कर न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं। सबसे पहली बात तो यही है कि जो पांच कार्बन वाली पेंटोज शर्करा पढ़ी थी हमने, उसके पहले कार्बन पर जो फर्स्ट कार्बन है उस पर डायरेक्ट ये नाइट्रोजनिक क्षारक जाकर जुड़ेगा और जो बंध बनेगा वो बनेगा एन ग्लाइकोसिडिक बंध यानी नाइट्रोजनी क्षारक और ग्लाइको यानी पेंटोज शर्करा के बीच में जो बॉन्ड बंड बनेगा वो बॉन्ड बनेगा, वो एन ग्लाइकोसिडिक बंध बन जाएगा। और वो कहाँ पर बनेगा, एक नंबर कार्बन पर। ये इंपॉर्टेंट बात होगी। अब जैसे ही नाइट्रोजन क्षारक पेंटोज शर्करा से जुड़ जाएगा तो वहाँ पर जो अणु बनेगा वो बनेगा न्यूक्लियोसाइड। अभी टाइड नहीं बना है, ये साइड है, साइड। तो देखिए इस तरह से ये हो गया कि पेंटोज शर्करा में जब नाइट्रोजन क्षारक जुड़ जाता है तो न्यूक्लियोसाइड बनता है। ये देखिए ये पेंटोज शर्करा थी, इसमें एक नाइट्रोजन क्षारक हमने इसको जिस पांच कार्बन वाली इस तरह से हमने दिखा देते हैं इस पेंटोज शर्करा को। और यहाँ पर पहले कार्बन से, ये पहले कार्बन से ये नाइट्रोजन क्षारक यहाँ पर जुड़ चुका है। तो ये जो संरचना बनी ये बन गई न्यूक्लियोसाइड। क्योंकि यहाँ से क्या होता है, जब भी नाइट्रोजन क्षारक और पेंटोज शर्करा आपस में जुड़ते हैं एन ग्लाइकोसिडिक बंध के द्वारा, तो यहाँ पर एक पानी का अणु निकलता है, अर्थात पानी का अणु जब निकलता है तो उसको अपन बोलते हैं संघनन क्रिया या कंडेंसेशन रिएक्शन। तो ये भी आपको याद रखना है कि न्यूक्लियोसाइड बनने के दौरान कौन सा बंध बनता है, तो वो बंध बन रहा है एन ग्लाइकोसिडिक बंध। और ये भी पूछा सकता है कि न्यूक्लियोसाइड में नाइट्रोजन क्षारक पेंटोज शर्करा के कौन से कार्बन से जुड़ता है, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवे, तो वो याद रखना आपको पहले कार्बन से जुड़ता है। तो पहले कार्बन से ये जुड़ गया, तो ये तो हो गया हमारा नाइट्रोजनी क्षारक के द्वारा न्यूक्लियोसाइड का निर्माण। अब तीसरा देख लेते हैं अपन फॉस्फेट समूह। देखिए ये भी इम्पोर्टेंट है, फॉस्फेट समूह, चूँकि इसको अपन लिख देते हैं P O four three minus, ये फॉस्फेट समूह हो गया। यह फॉस्फोरिक अम्ल यानी H three P O four के रूप में पाया जाता है और इसे प्राय फॉस्फेट समूह के रूप में जाना जाता है। क्योंकि एक अम्ल के रूप में है ये, इसलिए इसके कारण ये न्यूक्लिक अम्ल अम्लीय प्रवृत्ति के होते हैं। फॉस्फोरिक अम्ल ही चूँकि अधिकता होती है, फॉस्फोरिक अम्ल की अधिकता होती है नाइट्रोजन क्षारक से, इसलिए कुल मिलाकर न्यूक्लिक अम्ल वो अम्लीय प्रवृत्ति के होते हैं। तो इसको अपन एच थ्री पी फोर के रूप में होते हैं। जब इसका आयन बनाए तो देखिए तो ये जुड़ेगा यहाँ पर P O four three minus के रूप में। फॉस्फोरिक अम्ल ही न्यूक्लिक अम्लों की अम्लीय प्रकृति हेतु उत्तरदायी होते हैं। देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है, फॉस्फोरिक अम्ल ही न्यूक्लिक अम्ल जो अम्लीय प्रवृत्ति के होते हैं उसका उसका उत्तरदायी होते हैं फॉस्फोरिक अम्ल, क्योंकि अधिकता में पाए जाते हैं। इसलिए अगर नाइट्रोजन क्षारक को ये न्यूट्रलाइज भी करेंगे तो कुल मिलाकर ये न्यूक्लिक अम्ल को अम्लीय प्रकृति दे देंगे। दो पेंटोज शर्करा के अणुओं के फॉस्फोरिक अम्ल का एक अणु पाया जाता है। मतलब दो पेंटोज शर्करा, ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर देखिए, दो पेंटोज शर्करा के अणुओं के बीच, ये लिखो आप यहाँ पर बीच फॉस्फोरिक अम्ल का एक अणु पाया जाता है। मतलब दो पेंटोज शर्करा के अणुओं के बीच में एक बंध द्वारा, इसको अपन बोलेंगे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, वहाँ से ये दो पेंटोज शर्करा को जोड़ लेगा। प्रत्येक फॉस्फेट समूह एक पेंटोज शर्करा के तो थ्री डेज कार्बन से, देखिए अब ये भी अपन समझने वाले हैं कि थ्री डेज से फाइव डेज क्या होते हैं, तो ये भी अपन आगे समझेंगे। देखिए थ्री डेज कार्बन का मतलब है कि ये तीन नंबर कार्बन से जुड़ जाएगा, जो वहाँ पर एक हाइड्रोक्सिल समूह होगा, ओ एच समूह है, उस ओ एच समूह से ये अटैच होगा। और दूसरी तरफ जो पेंटोज शर्करा होगी उसके पाँच नंबर कार्बन से जुड़ जाएगा, और दोनों तरफ जुड़ेगा तो बनाएगा फॉस्फोडाइस्टर बंध बनाता है। जैसे मान लीजिए ये है, ये पहली, ये तो पहली पेंटोज शर्करा हो गई, ये दूसरी पेंटोज शर्करा हो गई, और इन दोनों के बीच में एक से तो जुड़ गया, जैसे ये यहाँ पर पाँच नंबर कार्बन है, ये यहाँ से जुड़ गया, ये पाँच नंबर कार्बन से, और दूसरी से जुड़ा हुआ है ये यहाँ से तीन नंबर से। तो फॉस्फेट जो समूह होता है वो एक पेंटोज शर्करा के तो तीन नंबर कार्बन जुड़ता है और दूसरी पेंटोज शर्करा के पाँच नंबर कार्बन से जुड़ता है, थ्री डेज और फाइव डेज कार्बन से, या थ्री डेज एंड, या किनारा भी बोल सकते हैं अपन, फाइव डेज किन, तीन डेज किनारा या फाइव डेज किनारा या थ्री डेज एंड या फाइव डेज एंड। तो दो पेंटोज शर्करा के बीच में एक फॉस्फेट समूह जुड़ गया। तो अब देखिए यहाँ पर क्या होता है धीरे धीरे, अब चूँकि हम पहले पढ़ रहे थे न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड कैसे बनाता, इस पेंटोज शर्करा में एक नाइट्रोजन क्षारक जुड़ने से। अब अगर एक प्योर जुड़ गया इसमें फॉस्फेट समूह, तो ये बन जाता है न्यूक्लियोटाइड। जब तीनों जुड़ जाते हैं, यानी पेंटोज शर्करा, नाइट्रोजन क्षारक और फॉस्फेट समूह तीनों जुड़ जाते हैं, तो वहाँ पर बनता है एक न्यूक्लियोटाइड। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और समझ लीजिए कि ये चीज़ यहाँ पर बन गई है कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड यहाँ पर बन चुका है। जैसे एक इधर वाला एक ये एस्टर बनता है, इधर वाला भी एस्टर बनता है, तो दो तरह हो गए, तो ये डाइएस्टर बॉन्ड हो गए, ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड हो गए यहाँ पर। अब देखते हैं इसको आगे। देखिए पेंटोज शर्करा व नाइट्रोजन क्षारक के जुड़ने से न्यूक्लियोसाइड बनते हैं, ये हमने पढ़ चुके हैं। न्यूक्लियोसाइड कैसे बनते हैं, पेंटोज शर्करा और एक नाइट्रोजन क्षारक के जुड़ने से। इस न्यूक्लियोसाइड के फाइव डेज कार्बन पर जिस पर OH होता है, पर फास्फेट समूह के फॉस्फोएस्टर बंध से जुड़ जाने से न्यूक्लियोटाइड का निर्माण होता है। एक न्यूक्लियोटाइड की बात करें अपन, एक न्यूक्लियोटाइड का निर्माण होता है। यानी ये देखिए यहाँ पर इसको अपन देखते हैं ऊपर वाले को कि किस तरह से होता है। देखिए अपन इसको चित्र बना के और बता देते हैं आपको कि ये एक पेंटोज शर्करा है, ये एक नंबर कार्बन, इसका दो नंबर कार्बन, ये तीन नंबर कार्बन, ये चार नंबर कार्बन और ये है इसका पाँच नंबर कार्बन। ये पेंटोज शर्करा है। इसके एक नंबर कार्बन पर हमने जोड़ दिया एक नाइट्रोजनिक क्षारक, कोई सा भी जोड़ दो जाए आप। अब ये ये संरचना बन गई है न्यूक्लियोसाइड। अगर अभी इसके जैसे ये पाँच नंबर कार्बन में है, इस पाँच नंबर कार्बन पर एक फास्फेट समूह जुड़ जाए यहाँ पर, तो ये पूरी संरचना बन जाती है, एक न्यूक्लियोटाइड बन गया है। ये क्या बन गया, एक न्यूक्लियोटाइड। मतलब ये पहले तो ये जो संरचना थी ये इतनी इतनी सीख, ये तो थी न्यूक्लियोसाइड, ये तो थी न्यूक्लियोसाइड, लेकिन अभी इसमें एक फास्फेट समूह जुड़ गया तो ये न्यूक्लियोसाइड ही किसमें बदल गया, न्यूक्लियोटाइड में। या हम ये कह सकते हैं कि पेंटोज शर्करा, नाइट्रोजनिक क्षारक और फास्फेट तीनों के जुड़ने से न्यूक्लियोटाइड बनता है। या हम ये भी कह सकते हैं कि एक न्यूक्लियोसाइड में फास्फेट समूह जुड़ने से न्यूक्लियोटाइड बनता है। तो देखिए ये कितना ये जी चल रहा है इस तरह से। तो देखिए इसको अपन कह रहे हैं कि जब फाइव डेज से जो वहाँ पर ओ एच समूह होता है उसके द्वारा ये फास्फेट समूह एक फॉस्फोएस्टर बंध बना लेता है। एक ही बनाएगा अभी तो, क्योंकि एक को फट रहे हैं अपन, तो दोनों तक जब दो शर्कराएं हो जाती है तो फॉस्फोडाइस्टर बंध बन जाएगा, तो जुड़ने से एक न्यूक्लियोटाइड का निर्माण होता है। ऐसे कई न्यूक्लियोटाइड मिलकर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाते हैं। जैसे एक न्यूक्लियोसाइड है, इसमें फास्फेट समूह जुड़ गया तो न्यूक्लियोटाइड का निर्माण हो गया। बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड जब बन जा जुड़ जाते हैं यानी उनका बहुलीकरण हो जाता है तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बन जाती है। दो न्यूक्लियोटाइड, देखिए दो न्यूक्लियोटाइड थ्री डेज और फाइव डेज वाले, एक तो तीन नंबर कार्बन जुड़ जाएगा फास्फेट समूह और एक शर्करा के फाइव डेज कार्बन जुड़ जाएगा, दोनों तरफ ये बना लेगा फॉस्फोडाइस्टर बंध द्वारा जुड़कर डाइन्यूक्लियोटाइड बना लेते हैं। इस तरह कई न्यूक्लियोटाइड जुड़कर एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का निर्माण करते हैं। कैसे कि देखिए जैसे ये एक पेंटोज शर्करा है, इसके ठीक ऊपर दूसरी पेंटोज शर्करा है, हमने ये बना दिया एक, जिसे हमने ए जोड़ दिया इसके साथ नाइट्रोजन क्षारक, इस यहाँ पर जोड़ दिया हमने टी जोड़ दिया। तो ये एक न्यूक्लियोसाइड, ये दूसरा न्यूक्लियोसाइड है। अब हम इसके देखिए, ये एक नंबर कार्बन है और ये पाँच नंबर कार्बन है, यहाँ पर ये इसका तीन नंबर कार्बन है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक फॉस्फेट समूह जोड़ देंगे। तो एक शर्करा के तो ये पाँच नंबर कार्बन जुड़ गए यहाँ पर, इसको बोलेंगे पर फाइव डेज, और एक तरफ ये जुड़ गया थ्री डेज सिरे से, यहाँ से तीन नंबर कार्बन से। तो ये तो अपन कह रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर एक फाइव डेज से एक फॉस्फेट समूह जुड़ जाता है। तो दो न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, जैसे ये दो न्यूक्लियोटाइड हैं, ये पहला न्यूक्लियोटाइड दूसरा न्यूक्लियोटाइड, ये फॉस्फोडाइस्टर बंध द्वारा जुड़कर डाइन्यूक्लियोटाइड बन गए। एक न्यूक्लियोटाइड ये, दूसरा न्यूक्लियोटाइड ये, दो न्यूक्लियोटाइड जुड़ गए। और इस तरह के ऊपर नीचे कई तरह के न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ जाते हैं और एक लंबी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का निर्माण होता जाता है। जैसे इसके नीचे एक इस तरह का एक और हो गया, जैसे ये यहाँ पर सी जोड़ दिया हमने और इसके पाँच नंबर पर एक फॉस्फेट समूह जोड़ दिया, ये तीसरा न्यूक्लियोटाइड बन गया। तो इस तरह से बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड आपस में मिल जाएंगे और ये बहुलीकरण करके एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का निर्माण कर लेंगे। तो यही तो हमने पढ़ा है कि दो न्यूक्लियोटाइड थ्री डैश और फाइव डैश सिरे पर फॉस्फोडाइस्टर बंध बन गया और उसके जुड़ने से डाइन्यूक्लियोटाइड बन गए, और इस तरह से कई न्यूक्लियोटाइड जुड़कर एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का निर्माण कर लेते हैं। तो ये अपने पढ़ लिया है। तो चलिए आज के अपन वीडियो में बस इतना ही पढ़ेंगे, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम एक बार फिर से ये जो न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोटाइड और पॉलीन्यूक्लियोटाइड है, इनके जो शब्द है इनको फिर से एक बार डिटेल से अपन और पढ़ लेंगे, एक इनके चरण को लेते हुए। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन इसका नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। अभी तक जिन विद्यार्थियों ने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you.